हेलो एवरीवन, आज डेट है 11 मार्च और the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। आज हम दो आर्टिकल डिस्कस करेंगे, एक एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट से रिलेटेड और सेकंड आर्टिकल रिलेटेड होगा पीडीएस सिस्टम से। तो चलो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। देखो, जो हमारा फर्स्ट आर्टिकल है वो इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट से रिलेटेड है। कॉन्टेक्स्ट क्या है? अभी सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल हुई। सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन में ये बोला गया कि आपने 2011 में जो सेंट्रल गवर्नमेंट को एक ऑर्डर पास किया था कि आपको एक एनवायरमेंटल रेगुलेटर को अपॉइंट करना है, उसको अभी तक 9 साल से 10 साल तक उस आपके ऑर्डर को हो गए हैं, उस पर अभी भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई भी काम नहीं किया है। तो सुप्रीम कोर्ट को दोबारा रिव्यू करने के लिए उस ऑर्डर को कहा गया है कि आप दोबारा से सेंट्रल गवर्नमेंट को ऑर्डर दीजिए ताकि वो एनवायरमेंटल रेगुलेटर को अपॉइंट कर सके और कोई भी प्रोजेक्ट को जब अप्रूवल मिले तो उसको ग्रीन क्लियरेंस देना चाहिए या नहीं देना चाहिए उसके बारे में डिसाइड हो सके। सबसे पहले हम बेसिक फैक्ट्स की बात करेंगे कि इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट होता क्या है। मान लो मान लो आप एक बिल्डर हो या फिर आप एक प्रोजेक्ट इन्वेस्टर हो, आप कहीं पर जाते हो, आपने जमीन ली सरकार से और वहाँ वहाँ पर आप कोई प्रोजेक्ट बनाने वाले हो। अब उस प्रोजेक्ट से इन्वायरमेंट को कितना नुकसान होगा, वहाँ पर कोई कम्युनिटी रह रही है उसको कितना नुकसान होगा, और अन्य भी चीज, सोशल इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, इसके अलावा इकोनॉमिक इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, इस सब का असेस किया जाता है उस प्रोजेक्ट से पहले। तो ये इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट होता है। 2006 में सबसे पहले आया था। अभी 2020 ने 20 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने दोबारा इसका एक ड्राफ्ट नोटिफिकेशन जारी किया था और उसको लेकर के काफी प्रॉब्लम्स हो रही हैं। प्रॉब्लम्स क्या हो रही है कि देखो, जब भी कोई प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश होता है तो उस प्रोजेक्ट से क्या प्रभाव पड़ेगा कम्युनिटी के ऊपर, इसके द्वारा रिव्यू किया जाता है वहाँ की लोगों के द्वारा, और इसके अलावा सिविल सोसाइटी का भी रोल होता है। लेकिन इस नए ड्राफ्ट में उन सबको क्या कर दिया गया, कम कर दिया गया। जो ड्यूरेशन टाइम फिक्स किया गया था कि इतने टाइम में आप अपने जो कंसर्न्स हैं उनको क्रिएट कर सकते हो, बता सकते हो, उस टाइम ड्यूरेशन को कम कर दिया गया। तो ये भी एक कंसर्न है। इसके अलावा ये बात हो गई कि एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट क्या होता है और किस तरीके से वो जरूरी है। अब देखो, एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट को लेकर के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है, कंसर्न्स है। कंसर्न्स क्या है कि ये जो एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट किया जाता है ना, मान लो किसी प्रोजेक्ट का असेसमेंट किया गया, उसमें जो कोई एक्सपर्टीज होते हैं, जो एनवायरनमेंट के एक्सपर्टीज है, उनके द्वारा असेसमेंट नहीं किया जाता। दूसरी क्या प्रॉब्लम होती है कि ये इल इक्विप्ड होता है, मतलब कम्युनिटी के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका रियल डाटा सामने ही नहीं आते हैं, डाटा को मैनिपुलेट कर दिया जाता है। तो इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट को लेकर के काफ़ी कंसर्न है ये। अब इस आर्टिकल में आगे वे फॉरवर्ड की बात की गई है कि क्या किया जाना चाहिए।
राइटर ये बोलता है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को ये बोला कि भाई आपको बोला गया था, सरकार के बाद सरकार बदलती गई, आपको बोला गया था कि आपको अपॉइंट करना है इन्वायरमेंट इन्वायरमेंटल रेगुलेटर को अपॉइंट करना है, लेकिन आपने काम ही नहीं किया। तो सेंट्रल गवर्नमेंट बोलती है ओह आपने हमें ऑर्डर दिया था, हमने तो माना आपने सजेशन दिया था, लेकिन हमें इस सजेशन पे ज़्यादा काम करना सही नहीं लगा, इसलिए हमने इसको अपॉइंट नहीं किया। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि देखो वो हमारा ऑर्डर था और आपको उसके ऊपर काम करना है। तो अब सेंट्रल गवर्नमेंट देखते हैं क्या करती है, किसको अपॉइंट करती है और कैसे इस प्रॉब्लम को सोल्व करने की कोशिश करती है। आगे इस आर्टिकल में राइटर के द्वारा सजेशन दिए गए हैं कि देखो कोविड नाइन्टीन जो प्रॉब्लम हुई, पेंडेमिक क्रिएट हुआ, उसका एक मेन कारण था उस पेंडेमिक का कि हमारा एनवायरनमेंट है जो काफ़ी डिग्रेड होता जा रहा है, उसी की वजह से ये बीमारी फैली और हो सकता है आने वाले समय में और ज़्यादा फैले। इसीलिए हमें हमारे एनवायरनमेंट को क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है, प्रिजर्व करना है। अब इस आर्टिकल में एक बात समझ में आती है कि क्या गवर्नमेंट लव नहीं करती, क्या गवर्नमेंट पसंद नहीं करती एनवायरनमेंट को, वो चाहती है क्या कि डिग्रेड हो? नहीं, ऐसा नहीं है। गवर्नमेंट भी चाहती है प्रोटेक्ट हो, लेकिन गवर्नमेंट ज़्यादा डेवलपमेंट को, ग्रोथ को ज़्यादा मतलब प्रेफर करती है। वो चाहती है कि अगर ग्रोथ और डेवलपमेंट आएंगे तो बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व होंगी, क्योंकि हमारे इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा है और उनके लिए एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमने कंसर्न देखे, अब सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि आपको अपॉइंट करना होगा, अब आगे देखा जाएगा कि किस तरीके से अपॉइंटमेंट होता है। आगे इस आर्टिकल में राइटर सजेशन देते हैं कि देखो जो गवर्नमेंट है उसको क्लियर करना चाहिए, क्लियर ये करना चाहिए, क्योंकि जब सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप अपॉइंट करो, हमारा ये ऑर्डर है, तो बोला कि हम अपॉइंट तो कर देंगे, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट बोलेंगे आप तो हमारे एरिया में आके एनक्रोच कर रहे हो। तो देखो इस आर्टिकल में बोला गया है कि ना सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट जो है उन दोनों को मिल बांट कर ये जो प्रॉब्लम है इसको सोल्व करने की कोशिश की जानी चाहिए। इसके अलावा ऐसी ज़मीन को डिक्लेयर किया जाना चाहिए कि देखो ये ज़मीन है, यहाँ पर प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश किए जा सकते हैं। हालांकि कुछ एरिया ऐसे भी हैं जहाँ बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है, पहले से ही बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड एरिया है, लेकिन फिर भी वहाँ पर क्या किया जा रहा है, प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश किए जा रहे हैं। तो अगर ज़रूरत हो तो उस जगह प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश किए जा सकते हैं, लेकिन ऐसी ज़मीन को डिक्लेयर किया जाना चाहिए कि हाँ आप यहाँ पर प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश कर सकते हो। और जब वहाँ पर प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश हो जाएंगे तो उस एरिया का यूज कर सकते हो, उन पर कितना पोल्यूशन वहाँ से निकल रहा है उसको कवर कर सकते हो, और उस पोल्यूशन को कैसे कवर किया जाए, उसके लिए एनवायरनमेंट को कितना नुकसान पहुँचा रहा है वो पोल्यूशन, उन सबको कवर करने के लिए गवर्नमेंट अपनी प्लानिंग कर सकती है। लास्ट में इस आर्टिकल में बोला गया है कि देखो इंडिया को अपने डिग्रेड होते हुए फॉरेस्ट, रिवर, वेटलैंड, एयर, इन सबको बचाना होगा और ये बहुत ज़रूरी है इनको इंडिया के लिए बचाना। क्यों? क्योंकि इंडिया की जो लार्ज पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा, उस लार्ज पॉपुलेशन के लिए ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो ये इस आर्टिकल में हमारे एनवायरनमेंट से रिलेटेड डिस्कशन किया गया। देखो हम कोई भी प्रोजेक्ट का जब असेसमेंट बिल्कुल क्लियरली और बिल्कुल ट्रूली करेंगे, बिल्कुल एक तरीके से इंटेलिजेंस बेस्ड होकर के करेंगे, तो हम जो भी टारगेट हमने फिक्स कर रखे हैं, जैसे हम रिन्यूएबल एनर्जी को अचीव करने वाले हैं, इसके अलावा पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट हमने साइन किया था, उसके टारगेट्स को अचीव करने वाले हैं, तो इन सारे टारगेट्स को भी हम बहुत ही ईजीली अचीव कर पाएंगे। नेक्स्ट हमारा जो आर्टिकल है वो पीडीएस सिस्टम से रिलेटेड है। सबसे पहले हम पीडीएफ सिस्टम को देख लेते हैं कि पीडीएफ सिस्टम होता क्या है। देखो पीडीएस सिस्टम एक तरीके की हमारा फूड, जो हमारी गवर्नमेंट है उसका फूड सिक्योरिटी सिस्टम होता है। इसमें गवर्नमेंट क्या करती है कि गवर्नमेंट बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस के ऊपर फूड ग्रेन्स का डिस्ट्रीब्यूशन करती है। जो गवर्नमेंट, जो हमारी पॉपुलेशन है जिनके पास में अनाज नहीं है, ग्रेन्स नहीं है, उनको बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस के ऊपर, जैसे एक रुपये किलो गेहूं, दो रुपये किलो चावल, ऐसे प्रोवाइड करवाती है, ताकि जो हमारी गरीबी है, जो भूखमरी है, वो कम से कम, हंगर को कम से कम किया जा सके। ये जो पीडीएफ सिस्टम है वो ministry of consumer affairs, food and public distribution के अंडर आता है। देखो ये जो पीडीएस सिस्टम का जो काम है ना, वो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों मिलकर के करते हैं। अब कैसे करते हैं? सबसे पहले किसान अन्न उगाता है, ग्रेन उगाता है, उस ग्रेन को खरीदा जाता है एफसीआई के द्वारा, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। स्टार्टिंग में काम होता है सेंट्रल गवर्नमेंट का। सेंट्रल गवर्नमेंट ग्रेन्स खरीदती है, उसके बाद में प्रोक्योरमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है, स्टोरेज की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है सेंट्रल गवर्नमेंट, ट्रांसपोर्टेशन करवाती है, और ये जो फूड ग्रेन्स जिनको खरीदा है उनको फिर स्टेट गवर्नमेंट तक पहुंचा देती है। तो अनाज को खरीदने से, उसको स्टोरेज करने से, प्रोक्योर करने से, ट्रांसपोर्ट करने से और स्टेट गवर्नमेंट तक पहुंचाना, ये काम होता है सेंट्रल गवर्नमेंट का। अब स्टेट गवर्नमेंट का क्या काम होता है?
कि स्टेट का काम होता है कि जो एलिजिबल फैमिलीज है, मतलब ऐसी गरीब फैमिली जिनको कम दाम पर अनाज उपलब्ध कराया जाए, उनके बारे में आइडेंटिफिकेशन करना, राशन कार्ड इशू करना, इसके अलावा जो फेयर प्राइस शॉप्स है उनका सुपरविजन करना, ठीक है, ये स्टेट गवर्नमेंट का काम है। तो ये तो हमने देख लिया कि ये होता है पीडीएस सिस्टम। अब कंसर्न क्या है, कॉन्टेक्स्ट क्या है। अभी हमारा इकोनॉमिक सर्वे आया था जनवरी में, पार्लियामेंट में जब जनवरी में इकोनॉमिक सर्वे रखा गया तो उसमें ये बोला गया कि फूड सब्सिडी बिल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और ये इंडिया के लिए जो हमारी गवर्नमेंट है उसके लिए इज़ बिकमिंग अनमैनेजेबली लार्ज, मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। देखो इस आर्टिकल में बताया गया है कि जो फूड सब्सिडी है वो धीरे धीरे 2016-17 से 2019-20 के बीच में अगर देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गया है, 1.65 लाख करोड़। ठीक है, देखो गवर्नमेंट भी अपनी चालाकी इस फूड सिक्योरिटी जो एक्ट है पीडीएस सिस्टम उसमें खेलती है। गवर्नमेंट क्या करेगी, कुछ पैसा रख देगी बजट में कि बजट में वो डिक्लेयर करेगी कि इतना पैसा लगाया जाएगा फूड सिक्योरिटी जो PDS system, public distribution system के लिए, और फिर कुछ पैसा बोल देगी एफसीआई को कि आप नेशनल स्मॉल सेविंग्स फंड से क्या ले लो, उधार ले लो। अब देखो भाई पैसा उधार लिया है तो वो तो आपको कर्जा हो गया, वो तो आपको चुकाना पड़ेगा। बाद में जो नेक्स्ट इकोनॉमिक सर्वे आएंगे उसमें घाटा दिखा देंगे, उसमें जोड़ करके दिखा देंगे कि इतना खर्च हो गया पीडीएस सिस्टम के ऊपर। तो एक तरीके से गवर्नमेंट भी अपने बजट को बहुत ही लोक लुभावन बनाने के लिए इस तरीके का गेम खेलती है। नेक्स्ट इसमें बोला गया है इश्यूज है। अब इशू क्या क्या है उन सब के बारे में हम देख लेते हैं। इशू क्या है, सबसे पहला इशू होता है सेंट्रल इशू प्राइस। जिस प्राइस के ऊपर जिस प्राइस के ऊपर स्टेट गवर्नमेंट सेंटर से अनाज खरीदती है, सेंटर से अनाज खरीदती है, तो उस अनाज खरीदने का जो प्राइस होता है वो होता है सेंट्रल इशू प्राइस। जैसे दो रुपए किलो गेहूं, तीन रुपए किलो चावल। लेकिन देखो NFSA national food security act जो है 2013, उसके तहत ये डिक्लेयर किया गया था कि हर तीन साल में इस पैसे को चेंज किया जाएगा कि किस प्राइस पर जो स्टेट है वो सेंटर से गेहूं को, अनाज को खरीद रहे हैं, उस पैसे को रेगुलर चेंज किया जाएगा। अब देखो पहले ही बजट ज़्यादा हो रहा था पीडीएस सिस्टम के लिए, अब कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान जब लॉकडाउन लगा तो गवर्नमेंट ने जो किस गरीब लोग हैं उनको बहुत ज़्यादा अनाज बांटा और उसकी वजह से ये जो पैसा है, ये जो बिल है वो 4.23 लाख करोड़ का हो गया है। मतलब एक्स्ट्रा अलोकेशन करना पड़ा इस सब के लिए, तो गवर्नमेंट के ऊपर और ज़्यादा खर्चा आ गया है। अब प्रॉब्लम क्या है, इश्यू हो गया, इश्यू प्राइसेस इसके बारे में हो गया, सेंट्रल इश्यू प्राइस ये हमने डिक्लेयर कर लिया। अब क्या हो सकता है, जो सेंटर है वो चेंज कर सकती है इस प्राइस को, ये ठीक है, या फिर स्टेट को बोल सकती है कि आप हमसे महंगे प्राइस पर खरीदो, लेकिन स्टेट ने तो पहले ही बोल दिया कि देखो हमारे पास पैसा ही नहीं है, हम खरीदेंगे कहाँ से, और हम इसको बंद भी नहीं कर सकते। बंद क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि पॉलिटिक्स का मुद्दा आ गया है। बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं जैसे जो तमिलनाडु है उसमें उन्नीस सौ तिरसठ से लगभग ये पीडीएस सिस्टम के थ्रू बहुत ही सस्ता अनाज दिया जा रहा है। जो तेलुगु देशम पार्टी है उसमें आंध्र प्रदेश में उन्नीस सौ तिरासी से दो रुपये किलो गेहूं दिया जा रहा है। इसके अलावा जो यहाँ देखिए, हाँ यहाँ देखिए वेस्ट बंगाल, कर्नाटका, ये सारे ऐसे स्टेट हैं जहाँ पर प्रायोरिटी हाउस होल्ड, अंत्योदय अन्न योजना, जहाँ पर राशन कार्ड होल्डर्स को उड़ीसा में एक रुपये किलो, बेनिफिशियरीज को तीन रुपये, दो रुपये किलो बिहार में, इन सब तरीके से ज़्यादातर जो देश है, ज़्यादातर जो स्टेट है उन सब में ये पैसा दिया जा रहा है, ठीक है। और तमिलनाडु में तो सभी कैटेगरीज में सभी कैटेगरीज में फ्री ऑफ कॉस्ट चावल दिया जा रहा है। तो देखो स्टेट में तो पॉलिटिक्स की बात होगी, जो चीज़ें बहुत लंबे समय से चल रही हैं उनको अचानक बंद नहीं किया जा सकता। बंद करोगे तो आपको क्या नहीं मिलेगा, आपको वोट नहीं मिलेंगे, वोट नहीं मिलेंगे तो आपकी पार्टी की सरकार नहीं जीतेगी। तो एक तरीके से देखो बंद तो इसको नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो देखो यहाँ पर बताया गया, हमने पहले भी डिस्कस किया कि तमिलनाडु में उन्नीस सौ सड़सठ से, आंध्र प्रदेश में उन्नीस सौ तिरासी से, लगभग पचास साल हो गए, लेकिन पुअर्टी रिडक्शन, पुअर्टी अब बहुत कम हो गई है पहले की तुलना में, लेकिन ये जो स्कीम है उनको बंद नहीं किया जा रहा है। दो हज़ार चौदह में रंगराजन कमेटी की जो ग्रुप का जो एस्टिमेट आया था उसमें बोला गया कि BPL below the poverty line के अंडर हमारी जो पॉपुलेशन है दो हज़ार ग्यारह की पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग देखें तो 29.5% मतलब सिर्फ 36 करोड़ लोग ही बिलो पॉवर्टी लाइन रहते हैं। तो अब वे फॉरवर्ड की हम बात करते हैं कि किस तरीके से ये जो बजट है इसको घटाया जा सकता है। पहली बात ये की जा सकती है कि देखो अभी वर्तमान में जो हमारी टोटल पॉपुलेशन है उसको, उसमें से 67% वो इसके अंडर कवरेज होता है पीडीएस सिस्टम के तहत, ठीक है। इसको घटा करके 40% किया जा सकता है। मतलब जो डाटा है उनकी अच्छे से जांच पड़ताल की जाए, जो लोग अवेलेबल नहीं है, जिनके फेक राशन कार्ड बना सक बना रखे हैं, उन सबको क्या किया जाए, ध्यान में रखा जाए, उन सब के बारे में जानकारी इकट्ठी की जाए और इसको रिव्यू किया जाए, ठीक है। दूसरा क्या है, देखो एलपीजी सिस्टम, जब हमारे उज्ज्वला स्कीम आई और जो लोगों को, बेनिफिशियरीज को कम दाम के ऊपर सिलेंडर मिलने लगे, तो गवर्नमेंट ने एक स्कीम लाई थी कि कुछ लोग गिव अप ऑप्शन भी रखा जाए कि जो लोग अवेलेबल हैं, जिन लोगों के पास पैसा है वो चाहे तो इसको गिव अप कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन यहाँ भी रखना चाहिए। जो भी लोग जिनके पास में सब कुछ है, अवेलेबल है, वो चाहे तो इसको गिव अप कर सकते हैं। उससे भी हम इस पॉपुलेशन का जो एक बहुत बड़ा क्राइटेरिया आता है उसको कम किया जा सकता है। दूसरा क्या कर सकते हैं, हम स्लैब सिस्टम बना सकते हैं। जैसे मतलब कुछ लोगों को फ्री में अवेलेबल कराओ, जो लोग मीडियम क्लास के हैं उनको थोड़ा सा महंगा अवेलेबल कराओ, और जो और ज़्यादा पैसे वाले हैं उनको और महंगा अवेलेबल कराओ। मतलब लोगों की इकोनॉमी के आधार पर लोगों को ये जो पीडीएस सिस्टम के थ्रू जो अनाज दिया जाता है वो प्रोवाइड किया जाए, ना कि सभी को फ्री प्रोवाइड किया जाए। उसके अलावा जो नेक्स्ट चीज़ है वो ये है कि जो आधार कार्ड है उनको दोबारा से अपडेट करने की आवश्यकता है। फेक आधार कार्ड जो बना रखे हैं उनको क्या करना चाहिए, चेंज करना चाहिए। Sorry, ration card, ration card review करो, राशन कार्ड को आधार कार्ड से ज्वाइंट करवाओ, और जो भी फेक राशन कार्ड है उनको सबको बंद करने की आवश्यकता है। जो लोग हैं ही नहीं उनके नाम के आधार पर जब खरीदा जा रहा है, अनाज खरीदा जा रहा है, तो उन सबको क्या करने की, ख़त्म करने की आवश्यकता है। तभी हम इस, ये जो बिल बढ़ता जा रहा है ना, उसको हम कम कर सकते हैं। तो ये हमारा पीडीएस सिस्टम से रिलेटेड डिस्कशन था। Okay, thank you.